Hello friends, welcome to Rain Basera YouTube channel. कैसे हैं दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो इस वीडियो में जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं, embassy की तरफ से इतनी अच्छी अपडेट है और embassy जो काम कर रही है इस समय में सऊदी के अंदर में, भाई साहब दिल खुश हो जाएगा आपका भी, आप खुद वीडियो को देखोगे तब। और इसके अलावा मुरूर की तरफ से एक अपडेट है जो कि ड्राइवरों के लिए है। प्रॉब्लम तो छोटी सी है पर क्रिएट बड़ी हो सकती है, जिससे आपको भी दिक्कतें हो सकती है। अगर आप किसी तरीके से परेशान हैं तो आप भी embassy से किस तरीके से मदद ले सकते हो नॉर्मली, तो ये भी पूरी बात इस वीडियो में हम जानेंगे। बिना स्किप किए भाई शुरू से आखिर तक पूरा वीडियो जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियो हमेशा नहीं बनती है। तो वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करके अपने भाई का सपोर्ट कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब भी कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी जानकारी आपको हमेशा इस चैनल पर मिलती रहती है। वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम सबसे बात करेंगे उन driver भाइयों के लिए जो लोग सऊदी अरब में ड्राइविंग का काम करते हैं। तो मुरूर की तरफ से जो अपडेट आया हुआ है, यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट देखिएगा मुरूर का। तो आपको यहाँ पर एक चीज देखने को मिलेगा, कई सारी गाड़ियां खड़ी है पर एक गाड़ी को रेड किया गया है। क्यों? जब हम किसी कहीं रेड लाइट हो या कहीं भी अगर जब हम राइट मारते हैं तो वहां पर ये जो क्रॉसिंग बना होता है, पट्टियां बनी होती हैं, इन पट्टियों पर अगर आप होकर जाते हैं, कहीं से यहाँ से आप इस पर चढ़ा के गाड़ी को राइट करते हैं या फिर आप थे लेफ्ट में एकदम से और एकदम अचानक राइट निकलते हैं, तो भाई ये चीज आपको प्रॉब्लम दे सकती है, क्योंकि हर जगह इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम चालू हो चुका है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि पिछले हफ्ते में ही ये संडे से ये कानून लागू हो चुका कि हर जगह सीसीटीवी जो कैमरे लगे हुए हैं उनमें इन सब छोटी-छोटी बातों को भी रिकॉर्ड किया जा सकता है, जिसमें आपको मुखालफा यानी जुर्माना भरना तय हो जाएगा। तो ये है तो छोटी सी गलती, पर जुर्माना अगर आ जाए तो बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों जो दूसरी अपडेट है यह है जो सऊदी में इंडिया के हैदराबाद के रहने वाले दो बच्चों की है, जिसमें हादसे में दो बच्चों की जान चली गई। आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। ये हैदराबाद के बच्चे थे और इन दोनों बच्चों की सड़क हादसे में अचानक से मौत हो गई है। कौन थे, क्या थे, इसके बारे में जानेंगे। यहाँ पर बताया गया कि तीनों बच्चे भारत के हैदराबाद के हैं, ठीक है, और ये दम्माम के इंडियन इंटरनेशनल स्कूल में पढ़ते थे। स्कूल की तरफ से बुधवार को इनके लिए शोक सभा भी रखा गया था। और यहाँ पर ये स्क्रीनशॉट में देख लीजिएगा, दोनों बच्चों की मौके पर ही जान गई थी। क्लास 11 में पढ़ने वाले हसन रियाज, क्लास 9 में पढ़ने वाले इब्राहिम अजहर, इन यातायात दुर्घटना में मौके पर ही मौत हो गई इन दोनों की। लेकिन इब्राहिम का भाई जो है अम्मार, उसको अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मालिक से दुआ करना कि बच्चा सही हो जाए, जिसके साथ जो हो गया वो तो हो ही गया। तो जितने भी लोग वो भाई रोड क्रॉस करते समय ध्यान दीजिएगा, क्योंकि ऐसे हादसे यहाँ पर होते रहते हैं। और हो भी क्यों ना, गाड़ी चलती है स्पीड में, हम सोचते हैं गाड़ी है बड़ी दूर, इतने में जब तक हम पार करते हैं तब तक कोई ना कोई आके ठोक जाता है, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं जो गाड़ी चलाते समय मोबाइल बराबर यूज करते हैं। तो थोड़ा ध्यान रखिएगा भाई, क्योंकि हम परदेसी लोग हैं यार। कहते हैं ना कि जनाब परदेश में रहना डर नहीं लगता, परदेश में जान ना चली जाए ये बहुत दुख की बात है, बहुत डर लगता है। थोड़ा इन सब चीजों से दूर रहिएगा और मालिक करे किसी परदेसी की जो है मौत परदेश में ना हो, सो आप लोग दुआ जरूर कीजिएगा। अब यहाँ पर इंडियन embassy जो कि जिद्दा में है, उनके तरफ से एक स्क्रीनशॉट आपको शो करूंगा, यहाँ पर देख लीजिएगा। यहाँ पर बताया गया है कि कम उम्र के हाजी श्री रेहान खान बस से उतरने के बाद उनकी हालत बहुत गंभीर हो गई, उनको उल्टी दस्त होने लगा। ब्रांच नंबर एक में उनको डॉक्टरों द्वारा दिखाया गया। रेहान को ओआरएस और मेडिसिन दी गई, तब उनकी स्थिति बिल्कुल ठीक हुई और वो ईशा के नमाज के उम्रे, ईशा नमाज के बाद में उम्रे के लिए निकल गए। हालांकि जिद्दा में embassy है, ये भी बहुत अच्छा काम कर रही है और रियाद की embassy ने जो अपडेट दिया ना, मजा आ जाएगा भाई, इसको भी यहाँ पर देख लीजिएगा। और जितने हाजी लोग हैं उन लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट नंबर शेयर किया गया। अगर आपको किसी चीज की दिक्कत होती है तो आप उससे छुटकारा पा सकते हो, अपना हेल्प ले सकते हो। कैसे क्या होगा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर एक, यहाँ पर इंडियन embassy की तरफ से बताया गया है कि किसी भी हाजी को किसी भी प्रकार की अगर दिक्कत होती है, ठीक है, जबकि यहाँ पर तिरासी हजार से ज्यादा हज करने वाले लोग सऊदी अरब में आ चुके हैं। आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ही देख ही सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर एक चीज बताया गया है कि यहाँ पर किसी भी प्रकार की अगर आपको दिक्कत होती है ना, तो आप इनको कॉन्टैक्ट नंबर पर यानी संपर्क कर सकते हैं। वो कौन सा कॉन्टैक्ट नंबर, यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट देख लीजिएगा, इसको मैं देर तक रोक देता हूं। यह है इंडियन जिद्दा embassy का, यानी इंडियन embassy है जो जिद्दा में है, उन्होंने ये शेयर किया है, जबकि ये मेन है, इसे दिक्कत वाली बात नहीं है, कहीं भी आप संपर्क करोगे तो इसी नंबर पर संपर्क करना होगा। यहाँ पर आप नंबर देख ही सकते हैं, इंडियन हज मिशन मक्का की तरफ से जनरल हेल्पलाइन नंबर, लैंडलाइन नंबर है, टोल फ्री नंबर है, व्हाट्सएप नंबर है, मेडिकल हेल्पलाइन नंबर है। मदीना में अगर आप हैं तो हेल्पलाइन नंबर है, मेडिकल हेल्पलाइन नंबर है, सारा कुछ इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। तो भाई इस वीडियो को शेयर प्लीज जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि हज करीब में है और लोगों को किसी प्रकार की दिक्कत हो तो वो अपना इस चीज का फायदा उठा सकें। तो यहाँ पर इस तरीके से embassy ने जो बहुत अच्छा काम किया है और दिल खुश हो गया कि इंडियन embassy जो है और भारत सरकार जो है इतना हेल्प और इतनी सुविधाएं जो है वो सबको एक्टिव करा रहा है, सबको दे रहा है। भाई embassy जो है वो सरकार के ही मताहत से तो है, तो सरकार ने ही इस चीज का प्रावधान बनाया होगा, तभी आगे जाकर embassy इतना काम कर रही है। लेकिन जो भी कर रही है embassy ना, बहुत अच्छा काम कर रही है। और हमारे उन सभी तिरासी हजार जो हज, हज वाले आए हैं इंडिया से सऊदी अरब में, उनको हज मुबारक हो आज से ही। और दुआ करना हम सब परदेशियों के लिए कि कभी किसी को कोई मुसीबत ना हो। अब यहाँ पर embassy ने ही एक मदद के लिए और भी तरीके बनाए हैं, जो कि आप लोगों को भी ये तरीका अपनाना जरूरी चाहिए, क्योंकि अगर आप भी परेशान हो तो इस तरीके से काम कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर मोहम्मद शोएब भाई का एक ट्वीट आया था embassy को, यहाँ पर आप देख लीजिएगा। उन, उनका कहना है कि उनका जो स्पॉन्सर है उनको एक से दो, दो महीने हो गए सैलरी भी नहीं दिया है, final exit लगाने के लिए पंद्रह सौ रुपए मांग रहा है, रियाल मांग रहा है, हम क्या करें, किस तरीके से हमको कोई हेल्प कीजिए। तो यहाँ पर embassy ने जो बात, जो बात बताई, जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में यहाँ का ईमेल आईडी आपको शो किया था और आपने नहीं देखा है तो यहाँ पर इस ईमेल आईडी को देख लीजिएगा। इस ईमेल आईडी पर आप मेल कर सकते हो इनको पूरे कॉन्टैक्ट नंबर के साथ में, ठीक है। तो यहाँ से आपकी हेल्प जरूर हो जाएगी। तो I hope कि दोस्तों जानकारी आपको जरूर पसंद आएगी। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा भाई, क्योंकि इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें थी जो कि सबको जानना चाहिए। तो चलिए फिर मिलेंगे आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।